आप सबको नमश्कार दिल्ली में करोना की स्थिती के मद्दे नजर कुछ एहम निर्ने लिए गए हैं पहला तो ये की कुछ दिन पहले कुछ हफते पहले दिल्ली में करोना की स्थिती में जब सुधार हुआ था तो दिल्ली सरकार ने केंदर सरकार के निर्देशों को मद्दे नजर रखते हुए और जो केंदर सरकार की गाइडलाइंस थी उसके मताबिक दिल्ली में शादियों में 50 से बढ़ा के 200 तक की संख्या एलाउग की थी कि 200 तक लोगों के शामिल होना एलाउड किया गया था उस ओर्डर को विड्रॉ करने के लिए आज निरने लिया गया है कि 200 से वापस 50 लोगों को शादियों में केवल 250 लोग एलाउड होंगे और ये निरने मैंने लजी साब के अप्रूवल के लिए अभी सुबह सुबह भेजाए मैं उमीद करता हूँ कि उनकी जल्दी अप्रूवल आ जाएगी दूसरा हमने देखा कि कुछ बाजारों में दिवाली के समय काफी ज़्यादा ना तो लोग मास्क पहन रहे थे ना सोशल डिस्टेंसिंग कर रहे थे जिसकी वज़े से करोना बहुत ज़्यादा फैलने करोना बहुत ज़्यादा फैला तो एक प्रस्ताव किंदर सरकार को भेजा जा रहा है कि किंदर सरकार ने पिछली बार जो रैडलाइन्स जारी किये थे उसमें उन्होंने कहा था कि कोई भी रज्य सरकार अगर किसी भी लोकल लेवल पे छोटे लेवल पे भी अगर कहीं कोई लॉकडाउन लगाना चाहती है तो उसे केंदर सरकार की permission लेनी पड़ेगी तो एक जनरल प्रस्ताव के अंदर सरकार की approval के लिए भेजा जा रहा है कि अगर कहीं पे अब दिवाली खतम हो गई है हम उमीद करते हैं कि बाजारों के अंदर जो इतनी ज्यादा भीड थी वो भीड कम हो जाएगी और हमें जरूरत नहीं पड़ और सारी कोशिशों के बावजूद भी अगर किसी बाजार में हम देखते हैं कि सोशल डिस्टेंसिंग और मास्क का पालन नहीं किया जा रहा और वो एरिया एक तरह से लोकल कोरोना होट स्पॉट बन सकता है तो उस वहाँ पे बाजार को कुछ दिनों के लिए एहतियात के तो और पे बंद करने की इजाजत दिली सरकार को दी जाए ऐसा प्रस्ता अभी केंदर सरकार को भेजा जा रहा है इसके लिए भी मैंने लजी साब की परमिशन के लिए अभी लिग दिया है हम सब लोग आप देख रहे हैं कि किस तरह से सारी सरकारें मिलके करोना की स्थिति को काबू करने की कोशिश कर रही है। केंदर सरकार का मैं खास तोर से शुक्रियादा करता हूँ कि इस कठिन परिस्थिती में केंदर सरकार ने दिल्ली वालों की मदद की है और सबसे बड़ी मदद है कि जो उन्होंने साड़े साथ सो ICU बेड्स और जल्द से जल्द बढ़ाने का उन्होंने आश्वासन दिया है इससे सबसे ज़ादा हमें लाब होगा क्योंकि इस वक्त बाकी सारी में एसस कर रहा था बाकी सारी बेड्स अभी हैं सफिशेंट हैं कुछ अस्पतालों में जो सबसे बड़े फाने न। ऑन षबासरा कंहीं एन एस्पतालों को छोड़े तो अन्या काई सार्य सरकारी अस्पतालों में और ऑकिसारे प्राइवेट सबसे यंद्स बैड्स की चेटीग ठीक ठाक हैं लेकिन ऐस्जीव बेड्स कम होते जा रहे हैं मह इसके लिए केंदर सरकार में आगे करता हूँ, इस वक्त सारी सरकारें, केंदर सरकार, दिली सरकार, सारी एजंसी, डी आर, डी ओ, आई सी, लोग आप जब तक अहतियात नहीं बहता हैं, कि मास्क जरूर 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 पहनिये, सोशल डिस्टेंसिंग का पालन जरूर जरूर कीजिए, कई लोगों को लगता है, मुझे तो नहीं होगा, परोसी को हुआ, मुझे नहीं होगा, ये किसी को नहीं देखता करोना, ना गरीब को देखता, ना अमीर को देखता, ना इसको देखता, ना उसको देखता, किसी को भी कभी भी हो सकता है, और अगर बिगड जाए तो खतरनाक हो सकता है, तो फिर से मैं हाज जोड के सबसे अपील करता हूं कि आप प्लीज, प्लीज सोशल डिस्टेंसिंग की कापालन की जो और मास्क जरूर से पहने है नमस्कार